आज की इस एपिसोड में हम डिसकस करने वाले हैं वीप्रो स्टॉक के बारे में अभरॉल आज के ट्रेडिंग सेशन में वीप्रो स्टॉक में आप देखेंगे कि अराउंड 2% तक का तेजी रहा है ब्रोकर्स कॉल अगेन इस श्टॉक को बाइंग रेटिंग देते वे दिख रही है जिसका सबसे बरा कारण है कि एक पॉर्टफोलियो श्टॉक है अगर आप चाहें तो इस श्टॉक में इन्वेस्टमेंट के परपसे स्यूर्ली आप बाइंग कर सकते हैं जहां जो लॉंग टर्म इन्वेस्टर है वो एकुमिलेट कर सकते हैं अगर आपका होरिजन मोर देन टू इर के लिए है तो लेकिन सोट टर्म टेडर थोरा कॉसन बरते चुकि चार सो के आसपास के प्राइस से एक पुल बेक जो एक्सपेक्टेड था वो 440-450 तक के लेविल्स का दिख सकता है मेरा प्रसनली रिकमेंडेशन सोट टर्म टेडर के लिए रहने वाला है कि अगर ये श्टॉक 460 के उपर का क्लोजिंग दे तभी लॉंग करे अगर इस समय अल्रेडी होल्डिंग बनाए हुए हैं तो 410-408 के नीचे के क्लोजिंग के श्टॉक लॉस को श्यूर्ली फॉलो करें और जो पूलबेक टार्गेट रहने वाला वो 440-445 तक के टार्गेट आपको पूलबेक में इस श्टॉक में विदिन 3-5 डेज में दिख सकते हैं काउंटर में इन्वेश्टर स्यूर्ली पोजिशन बनाए रखे आप चाहे तो यहां से एकुमिलेट कर सकते हैं